Hello friends, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं RRB NTPC exam analysis, जो आपका अभी 1 अप्रैल 2021 के पहले शिफ्ट में अभी एग्जाम आपका ख़त्म हुआ है। उसका यहाँ पे जीके, जीएस और करंट अफेयर के जो क्वेश्चन आए थे वो यहाँ पे बिल्कुल सटीक क्वेश्चन देखेंगे और उसका 100% एक्यूरेट आंसर भी देखेंगे यहाँ पे। तो अगर आप लोग आज का एग्जाम दे के आए हैं तो आप लोग बताइए ज़रूर कि ये क्वेश्चन आए हुए थे, जिससे उन बच्चों को पता चल सके, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी चैनल ऐसे हैं जो बच्चों को मिसलीड करते हैं, मिसगाइड करते हैं। वो कोई भी क्वेश्चन उठा के डाल देते हैं डेली का, आपका एनालिसिस के नाम पे व्यू पाने के लिए, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और आज का एग्जाम आप दे के आए हैं तो आप ज़रूर बताइए कि ये क्वेश्चन आए हुए थे, जिससे बच्चों को पता चल सके कि Roshan Ki Class जेन्युइन यहाँ पे एनालिसिस करता है, जो क्वेश्चन आए हुए वही बताता है, उसके सटीक आंसर बताता है। और इसके अलावा आप लोगों को कोई क्वेश्चन अगर आज का एग्जाम देके आए, कोई क्वेश्चन याद है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं उस कमेंट को पिन कर दूंगा, जिससे कोई बच्चा अगर वीडियो देखता है, आने वाले शिफ्ट की वो तैयारी कर रहा है, तो कमेंट जाके जरूर देखे, मैं पिन कर दूंगा जिससे वो कमेंट ऊपर दिखेगा सबसे ऊपर, तो वहाँ से भी वो उसकी हेल्प हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रेगुलर बेसिस पे ऐसे ही एनालिसिस की वीडियो देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे मैं कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, क्योंकि मैं अब जल्दी ही आरआरबी ग्रुप डी का जो आपका एग्जाम है उसका भी यहाँ पे प्रिपरेशन शुरू कर दूंगा। तो यहाँ पे आप चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल उपाध्याय कर दिया गया है? तो यहाँ पे कांडला जो बंदरगाह है गुजरात में, उसका नाम बदल दिया गया है, उसका नाम अब कर दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय। तो आप याद रखिएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर है कांडला गुजरात में है बंदरगाह, उसका नाम बदला गया है। दूसरा है, या तो यहाँ पे क्वेश्चन आप ध्यान से देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन नमामि गंगे योजना के बारे में पूछा गया था। तो या तो इस तरीके कुछ बच्चों ने ये क्वेश्चन भेजा है, कुछ बच्चों ने ये बोला है कि गंगा को साफ करने की जो योजना है उसका नाम क्या है। तो गंगा जी को, गंगा नदी को साफ करने की जो योजना है उसका नाम है नमामि गंगे योजना। या फिर अगर ये क्वेश्चन आया था कि नमामि गंगे योजना की शुरुआत कब हुई थी, हुई थी तो जुलाई 2014 में इसकी शुरुआत नमामि गंगे योजना की हुई थी। अगला क्वेश्चन है सोनार यंत्र का प्रयोग, या फिर ये पूछा गया था कि समुद्र में की गहराई किससे नापते हैं। तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन आया था कि समुद्र की गहराई कैसे नापते हैं तो सोनार यंत्र से नापते हैं, या फिर ये पूछा गया था कि सोनार यंत्र का प्रयोग कैसे करते हैं, किसके लिए करते हैं, तो समुद्र की गहराई मापने के लिए सोनार यंत्र का प्रयोग किया जाता है। चौथा क्वेश्चन है, कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है। यहाँ पर यहाँ पे संबंधित नदी के बारे में पूछा गया था कि कौन सी नदी कृष्णा नदी से जो संबंधित नहीं है। यहाँ पे याद रखिएगा नहीं पूछा गया था, तो यहाँ पे सहायक नदी कौन सी नहीं है ये पूछा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन है, अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में ऑप्शन बताते हैं तो मैं बता दूंगा आप लोगों को सही आंसर।
लेकिन यहाँ पे कुछ सहायक नदियाँ हैं जो कृष्णा नदी की, वो मैं बता देता हूँ। कृष्णा नदी की सहायक नदी है, इसमें इसके अलावा जो भी आपके ऑप्शन में रहा होगा वहाँ पे चौथा ऑप्शन वो वहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ये जितने भी नाम यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको छः नाम, ये कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। गोदावरी, कावेरी, भीमा, तुंगभद्रा, घाटप्रभा और मूसी, ये नदियाँ हैं कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ। और यहाँ पे पूछा गया था कृष्णा नदी की सहायक नदी कौन सी नहीं है, तो इसके अलावा जो भी ऑप्शन में रहा होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे पूछा गया भारत के चौथे राष्ट्रपति के बारे में। भारत का चौथा राष्ट्रपति कौन था? तो भारत के चौथे राष्ट्रपति थे वीवी गिरी, जिनका फुल नाम है इनका देख लीजिए, सब लोग इनको वीवी गिरी के नाम से जानते हैं, इनका फुल नाम बहुत लोग को नहीं पता होगा, वराहगिरी वेंकट गिरी, इनका नाम है वीवी गिरी। तो ये भारत के चौथे राष्ट्रपति थे और अगर इनके बारे में अगर बताया जाए तो भारत के तीसरे उपराष्ट्रपति थे, ठीक, तीसरे उपराष्ट्रपति थे लेकिन चौथे राष्ट्रपति थे। तो आज के क्वेश्चन में पूछा गया था आज के एग्जाम में भारत के चौथे राष्ट्रपति, तो वीवी गिरी जी सही सही आंसर हो जाएगा वीवी गिरी। और इनका अगर इनके बारे में पूछा जाए कि वीवी गिरी जी को भारत रत्न कब दिया गया था, तो 1975 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अगला यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था मिनी संविधान किसे कहते हैं, यानी कि किस संशोधन को, संविधान संशोधन को मिनी संविधान कहते हैं। तो यहाँ पे इसलिए इस संविधान को मिनी संशोधन कहा जाता है। पहले मैं बता दूं आपको कि मिनी संशोधन इसलिए कहा जाता है कि इस संविधान संशोधन में बहुत से ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस किए गए थे, इसलिए इस चीज़ को, इस संविधान संशोधन को मिनी संविधान भी कहा जाता है। इसका नाम है बयालीसवां संविधान संशोधन। बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी संशोधन भी कहा जाता है। सातवां क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मानधन योजना किसे, किसके लिए है, यानी कि यहाँ पे रिलेटेड पूछा गया था कि किसके लिए प्रधानमंत्री मानधन योजना है। तो मानधन से यहाँ पे दो योजनाएं हैं, याद रखिएगा, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना और एक है प्रधानमंत्री श्रम योगी जो मानधन योजना है वो। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन में क्या पूछा गया था आप करेक्ट बताइएगा, मैं दोनों के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे मैं किसान के लिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको, बता देता हूँ दूसरा भी जो श्रम योगी है उसके बारे में भी। तो प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना किसानों के लिए, जैसे आपको नाम से पता चल रहा है कि किसानों के लिए है। साठ वर्ष से जो ज़्यादा के किसान हैं, जो साठ वर्ष से बुजुर्ग किसान हैं, उनके लिए यहाँ पे पेंशन योजना है। ये तीन हज़ार प्रति माह की, जो तीन तीन हज़ार रुपये प्रति माह इनको पेंशन दिया जाएगा इस योजना के अंतर्गत, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना के अंतर्गत। लेकिन जो दूसरी योजना है प्रधानमंत्री श्रम योगी जो मानधन योजना है, उसमें असंगठित क्षेत्रों के लिए, जैसे मजदूर हो गए, इन इस टाइप के लोगों के लिए वहाँ पे इस योजना की शुरुआत की गई थी, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। तो आप दोनों में से बताइएगा कि कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था। आठवां क्वेश्चन है आरबीआई की स्थापना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, मैं सोच ही रहा था मॉर्निंग में कि हो सकता है ये क्वेश्चन आज के एग्जाम में आप लोगों से पूछ लिया जाए, क्योंकि आज ही के दिन 1 अप्रैल के दिन आरबीआई की स्थापना हुई थी। आरबीआई की स्थापना, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, लेकिन अगर ये क्वेश्चन आज के दिन नहीं पूछा जाता तो मज, काफ़ी मज़ा नहीं आता। तो आज के दिन ये क्वेश्चन पूछा गया तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे कि आरबीआई की स्थापना आज ही के दिन पूछा हुआ था और आज ही के दिन ये क्वेश्चन पूछ लिया गया आप लोगों से। तो आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल आज ही के दिन 1935 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, 1919 में महात्मा गांधी जी ने किस एक्ट का विरोध किया था? तो सन 1919 में महात्मा गांधी जी ने अप्रैल, आप कह सकते हैं अप्रैल 1919 में महात्मा गांधी जी ने यहाँ पे रोलेट रॉलेट एक्ट का विरोध किया था। याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा रॉलेट एक्ट। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देखिएगा, धुआंधार झरना किस नदी से बना है? यहाँ पे धुआंधार झरना के बारे में पूछ लिया गया था कि किस नदी से ये झरना बना हुआ है। तो नर्मदा नर्मदा नदी की जो नर्मदा नर्मदा नदी का जो पानी है वो वहाँ पे आप देखेंगे मध्य प्रदेश में संगमरमर की चट्टानें हैं। तो नर्मदा नदी का जो पानी है वो जब संगमरमर की चट्टानों पे गिरता है तो वहाँ पे आ, पानी की बूंदें बहुत छोटी छोटी उड़ती हैं जैसे वाष्प की तरह, तो देखने में लगता है कि वहाँ से धुआं निकल रहा है। तो इसी वजह से धुआंधार झरना इसका नाम पड़ा और ये नर्मदा नदी के वजह से बना है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी। और ये पूछता है कि धुआंधार झरना कहाँ पे स्थित है, तो मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कंप्यूटर से फिर से आप रिपीटेड क्वेश्चन है, ये 3 से 4 बार पूछा जा चुका है सेम क्वेश्चन। कंप्यूटर से फुल फॉर्म के क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछता है, याद रखिएगा। तो फुल फॉर्म की भी अगर वीडियो देखनी है तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा आपको। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, उससे जाके आप पूरे कंप्यूटर के जितने भी फुल फॉर्म होते हैं लगभग लगभग सभी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म वहाँ पे मैंने दिखा दिया है, तो आप उसको जाके रीड कर सकते हैं। यहाँ पे आया था यूआरएल का फुल फॉर्म। यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, दिल्ली सल्तनत पर सबसे ज़्यादा समय तक शासन करने वाला वंश। यहाँ पे वंश के बारे में पूछा गया था कि दिल्ली सल्तनत पे सबसे ज़्यादा समय तक शासन करने वाला वंश कौन सा है, तो यहाँ पे तुगलक वंश है जिसने दिल्ली सल्तनत पे सबसे ज़्यादा समय तक यहाँ पे शासन किया था। अब यहाँ पे आज के वीडियो में यहाँ पे इतने ही क्वेश्चन मिले थे जी के जी एस करंट अफेयर के। काफ़ी ज़्यादा बच्चों ने मुझे कमेंट क्वेश्चन नहीं भेजा, तो आप लोग अगर एग्जाम देके आए जरूर क्वेश्चन बताइए। इसके अलावा कौन कौन से क्वेश्चन थे। एक बच्चे ने मुझे यहाँ पे रीजनिंग का क्वेश्चन भेजा था, पूछ रहा था कि सर ये क्वेश्चन मुझसे नहीं बना, तो यहाँ पे काफ़ी आसान क्वेश्चन था, आपको बस ध्यान थोड़ा सा लगाना था। वहाँ पे क्वेश्चन था नंबर सीरीज का 3 4 31 156 और आगे क्वेश्चन मार्क था, यानी कि आपको बताना था, ये यहाँ पे सीरीज दिया गया था 3 4 31 156 और क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सा नंबर आएगा वो बताना था, तो यहाँ पे नंबर आएगा 343। याद रखिएगा इस चीज़ को। कैसे आएगा ये भी मैं बता देता हूँ। 4 में से 3 घटाएंगे तो क्या आएगा, 1 आएगा, नीचे देख लीजिए 1। 31 में से 4 घटाएंगे तो 27 आएगा, 156 में से 31 घटाएंगे तो 125 आएगा, ठीक। अब एक, एक, 27 और 125 क्या है आप ध्यान से देखिए, तो एक है आपका 1 का क्यूब लिख सकते हैं, 27 को 3 का क्यूब लिख सकते हैं, 125 को 5 का क्यूब लिख सकते हैं। ये पैटर्न बन रहा है आपका। तो आगे आप बताइए कि 1 3 5 के अगला वर्ड क्या होगा, तो 7 ही आएगा। तो 1 3 5 7, 7 का क्यूब क्या होता है, 7 का क्यूब होता है 7 गुणे 7 गुणे 7, यानी कि 343। तो अगला जो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है वहाँ पे आ जाएगा 343, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ जो बच्चा ये क्वेश्चन बोल रहा था उसको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे आंसर क्या आएगा।
ऑप्शन बताइएगा कि ये ऑप्शन में था कि नहीं था। ये ऑप्शन में हंड्रेड परसेंट होगा क्योंकि ये पूरा पैटर्न फॉलो कर रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को आज का यहाँ पे क्वेश्चन जो मैंने दिखाया वो समझ में आया होगा, आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और कोई भी अगर कमी लगी तो वो भी बताइएगा मुझे, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको सुधारने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ना चाहते हैं, ग्रुप डी की तैयारी करना चाहते हैं अच्छे से, तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए। इसके लिए नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक कर दीजिए, बिल्कुल फ्री है, और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे मैं कोई वीडियो यहाँ पे ग्रुप डी के लिए, ग्रुप डी के एग्जामिनेशन के लिए अपलोड करता हूँ, रीजनिंग, मैथ, जीके, जीएस जो भी, तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच जाए और आप उसको देख के अपने ग्रुप डी की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।